नमस्कार दोस्तों आप सभी का हमारे येटूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों आज के इस वीडियो के अंदर मैं एक ऐसी सांदर मसीन और एक ऐसा सांदर बिजनस आइडिया लेकर आया हूँ जी हाँ दोस्तों एक सांदर बिजनस के साथ मैं एक सांदर मसीन लेकर आया हूँ दोस्तों इससे सांदर बिजनस और इससे सांदर मसीन कोई नहीं हो सकती दोस्तो ये मसीन और ये बिजनस करने वाले हैं ये लो इंवेस्मेंट वाला बिजनस हैं जी हाँ दोस्तो ये बिजनस और ये मसीन लो इंवेस्मेंट से हाई प्रोफिट वाला बिजनस हैं दोस्तों इस business के लिए आपको कोई बड़ी जगह लेने के आप सकता नहीं होगी दोस्तों ये business आप आसानी से घर बैटे बैटे भी कर सकते हैं और दोस्तों इस business को आप कोई training लेने के आप सकता नहीं होगी चलो दोस्तो, time को waste के बीना वीडियो को सुरू करते हैं और देखते हैं कि मसीन किस पर कारे करती है और कितना माल तयार करती है दोस्तों मसीन का वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको एक बात और कहना चाहूंगा जो भी हमारे चैनल पर ने आया है वह चैनल को सब्क्राइब करना न भूले और पास में गंटी का बटन दे रखा है उसे प्रेस करना न भूले जिससे के आने वाले नुई नोटिफिकेशन जल्दी से जल्दी प्राप्त हो तो दोस्तों आज हम आपके साथ आए हैं पंचाब इंचेनिरिंग कॉर्पोरेशन में जि हाँ दोस्तों आज हम पंचाब इंचेनिरिंग कॉर्पोरेशन में आए हैं दोस्तों आज हम एक ऐसी यूनिक मसीन और एक ऐसे यूनिक न्यू बिजनस आइडिया के बारे में बात करने वाले हैं दोस्तों उसका नाम है नमकिन मसीन या नमकिन फ्राइर मसीन जी हाँ दोस्तो आज हम नमकिन मसीन या नमकिन फ्राय मसीन के बारे में बात करने वाले हैं दोस्तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि यह मसीन किस परकासे कारे करती है और कैसे माल को तैयार करती है दोस्तो अब मसीन की बात करते हैं तो यह मसीन नमकिन बनाने में बहुत ही सायक मन होती है दोस्तों मैं आपको इस मसीन की कुछ खास बात बताता हूँ यह मसीन बहुत ही अच्छी तरीके से कार्या करती है और बहुत ही अच्छी तरीके से नमकिन को बनाती है दोस्तों यह मसीन होती है जो सिंगल फेज की बिजली पर आदारित होती है इसलिए दोस्तों आप इस मसीन को आसानी से घर के किसी भी कमरे में भी चला सकते हैं दोस्तों मैं आपको एक बात और कहूँ कि इसमें एक ये परकार की मसीन आती है जो कि आप इस वीडियो में देख रहे हैं दोस्तो आप वीडियो में देख रहे होंगे कि कई परकार के अलग-अलग तरह के नमकिन इस मसीन की साहिता से बनाए गए हैं दोस्तो इस मसीन के साथ में आपको कहीं परकार की चीज़े भी इस मसीन के साथ में उपलप्त कराई जाती है जैसे कि मसीन इस्टाटर है, ब्रस है वगिरा सभी आपको यहां से उपलप्त कराई जाते हैं दोस्तो इसमें आपको कहीं परकार की नमकिन बनाने की जालिया होती है छोटी बड़ी वो सभी आपको यहां से उपलप्त कराई जाती है दोस्तो अब आपको इस बिजनस को किस परकार से स्टार्ट करना है वो तो मैंने आपको बता दिया और किस परकार से नमकीन को बनाना है वो तो आपने वीडियो में देख लिया है लेकिन दोस्तों आपको मार्केटिंग कैसे करनी है दोस्तों अगर आपको मार्केटिंग करनी है तो या तो आप खुदी मार्केटिंग कर सकते हैं या फिर आपको कोई marketing करने के लिए किसी आदमी को आपको रखना पड़ेगा और दोस्तों आप कहीं परकार के नमकीन के जैसे बना सकते हों एक किलो पानसो ग्राम के पाँच किलो के सबी परकार के नमकीन बना सकते हैं और आप मार्केट में आपकी कमपनी का नाम बगिरा चपा के आप ठेलिया चपा सकते हैं उस ठेलियो में आप नमकिन बरकर आप अपनी खुद की कमपनी की मार्केटिंग आसानी से कर सकते हैं और दोस्तों आपको पता ही होगा कि आज कल के लोग हैं जो सुद्ध दिखाना पसंद करते हैं इसलिए लोग आपके पास ही ज्यादातर आने शुरू हो जाएंगे दोस्तों अब मैं इसके प्रोडक्शन या केपिसिटी की बात करूँ तो यह मसीन एक गंटे में 30 से 35 किलो और नमकी ने जो आसानी से तयार करती होगी तो दोस्तों अब आप सोच सकते हैं कि यह बिजनस किस परकारगा होगा दोस्तों अगर आप इस मसीन को खरिजना चाते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक में मैंने कमपनी के निंबर दिये हैं जिससे आप बात करकर इस मसीन को खरिज सकते हैं और कोई भी इस मसीन के बारे में जानकारी प्राप्त करना चाते हैं तो वो भी आपको यहांसे उप्लट करें जाएगी और अगर किसी बिजनस को लेकर आप ट्रेनिंग लेना चाहते हैं तो वो भी आपको यहांसे प्राप्त हो जाएगी छलो दोस्तों मिंसी परकास से आगे के वीडियों में मिलते हैं जै हिंद जै भारत